Hello everyone, I am Shankar Mishra and आज हम डिस्कस करेंगे Time Table अपनी क्लास ट्वेल्थ वाले बच्चों के लिए, पीसीएम पीसीबी के स्टूडेंट्स के लिए, ठीक है, यानी कि फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ वाले बच्चों के लिए और फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी वाले बच्चों के लिए। यदि आप क्लास इलेवेंथ में हो और आप ये वीडियो देख रहे हो तो फिर भी आप देख सकते हो, क्लास इलेवेंथ में भी हो एंड आपके पास साइंस स्ट्रीम है तो देख सकते हो। यदि आपको यहाँ पे यहाँ से कोई यहाँ कोई बच्चा ह्यूमैनिटीज़ सब्जेक्ट का है एंड कॉमर्स सब्जेक्ट का है तो वो भी ये वीडियोस देख सकते हैं, because आप थोड़ा सा मॉड्यूलेशन कर सकते हो, जहाँ पे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ है वहाँ पर आप अपने सब्जेक्ट्स इंक्लूड कर सकते हो। ओके, सो स्टार्ट करते हैं फॉर Night Warriors Students के लिए। एंड एंड ये जो Time Table है ना, ये आपको नोट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। मैंने डिस, मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आप चेक कर लो एंड वहाँ पे मैंने दे दिया है। दो, दो Time Table होगा, एक Night Warriors के लिए, एक Morning Warriors के लिए। तो यदि जो बच्चे नाइट स्टडी फॉलो करते हैं उनके लिए ये Time Table है एंड जो मॉर्निंग स्टडी फॉलो करते हैं उनके लिए मैं ने दूसरा लिंक होगा उस पर, मतलब वहीं पे होगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उस पर आप चेक कर लो, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं बिफोर वेस्टिंग our time. तो ये हमें बच्चों, ये फॉर Night Warrior Student के लिए ये Time Table है। तो इस आपको क्या करने हैं, इसमें आपको सेवन इस, इस Time Table अकॉर्डिंग आपको सात घंटे तीस मिनट यानी साढ़े सात घंटे को घंटे की नींद आपको मिल रहा है, ठीक है। आप वन थर्टी ए एम में सो जाओ एंड then आप नाइन ए एम में जगो। जब आप वेकअप हो गए, ठीक है, जब आप उठोगे तो आपको क्या आपको क्या करना है, नौ बजे से लेकर दस बजे तक आपको फ्रेश होना है। उसमें आप नहा लो और पूजा कर लो ताकि अच्छे पॉजिटिव वाइब्स आपको आते रहे। Then आपको दस से साढ़े दस बजे तक क्या करना है, आपको ब्रेकफास्ट करने हैं। ब्रेकफास्ट आप बोलोगे भैया आपने आधे घंटे दिए हैं, ये आधे घंटे मैंने इसीलिए दिए हैं क्योंकि इसमें आप टेन मिनट्स में ब्रेकफास्ट कर सकते हो एंड प्लस ट्वेंटी मिनट को मैंने यहाँ पे आपको बॉडी रेस्ट दिया है। आप बोलोगे आप भैया मैंने नाश्ता किया है तो मैंने मेरे को बॉडी रेस्ट नहीं दिया, यहाँ पे मैंने यदि यहाँ पे यदि मैं टेन मिनट देता तो ठीक है। तो यहाँ पे मैंने आपको ये पूरी चीज़ देख के बनाया है किस तरीके से। एंड ये Time Table ट्रस्ट मी मैंने फॉलो किया था ऐसा ही Time Table एंड मेरे ओवरऑल 96.2 परसेंटेज हैं, 96.2 परसेंटेज थे। एंड uh, मेरे दैनिक जागरण जो है उसमें न्यूज़पेपर में फ़ोटो भी आया था, ठीक है। सो साढ़े दस से साढ़े बारह यहाँ पे आपको दो घंटे यानी टू आवर्स को टू आवर्स की पढ़ाई करना है, जो कि आपको लेना है फिजिकल केमिस्ट्री। यहाँ पे आपको फिजिकल केमिस्ट्री इसीलिए लेना है एंड uh, क्योंकि क्या होता है ना, फिजिकल केमिस्ट्री में आपके न्यूमेरिकल्स होते हैं, ठीक है, आपके न्यूमेरिकल्स होते हैं एंड न्यूमेरिकल्स यदि आप एंड इस समय आपका माइंड बहुत एक्टिव रहेगा क्योंकि आप सो के उठे उठे रहोगे, नहा धो के फ्रेश बैठे रहोगे एकदम, तो इसमें आपका बहुत ही माइंड तेज चलेगा एंड आप न्यूमेरिकल्स एंड जो भी मतलब कंसेप्ट है आपको अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। तो आपको क्या करने हैं, नोट्स से आप ले लो, अपने नोट्स ले लो केमिस्ट्री के, जो भी फिजिकल केमिस्ट्री के नोट्स हो आपके पास, आपके खुद के बनाए हो तो बेटर रहेगा, बेटर होगा। यदि आपने नहीं बनाया तो अब अब तो टाइम है नहीं जो आप बना सकते हो, तो किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट के नोट्स ले सकते हो, ठीक है। एनसीईआरटी क्वेश्चन करो, यदि आपने एनसीईआरटी क्वेश्चन कर लिया है पूरी अच्छी तरीके से आपको आता है, then आप डायरेक्ट पास्ट ईयर क्वेश्चन करो, जिस और जो भी पास्ट ईयर क्वेश्चन में यदि आपको कोई भी प्रॉब्लम होता है तो वो आप एन से देखो और एन से देखो और उसको उसका रिवीजन करो बार बार, ठीक है। एंड आपका आता है अब साढ़े बारह से एक बजे तक मैंने आपको लंच के लिए टाइम दिया है, जिसमें आपको टेन मिनट्स में लंच करने हैं एंड ट्वेंटी मिनट्स उसके लिए मैंने बॉडी रेस्ट के लिए दिया है, because that is very important. Okay, so उसके बाद आपका है एक बजे से लेके तीन बजे तक, यहाँ पे आपको मैं आपको दिया है मैंने, यानी टू आवर्स की स्टडी है। यहाँ पे आपको मैथमेटिक्स और बायोलॉजी, जो मैथ्स वाले बच्चे हैं वो मैथ्स पढ़ेंगे एंड जो बायोलॉजी वाले बच्चे हैं वो बायोलॉजी पढ़ेंगे। आपको वही है सोर्सेस, वही है कि आपको पहले अपने नोट्स हो तो बेटर रहेगा, नहीं तो आप किसी कोचिंग इंस्टीट्यूट या पे अपने कोचिंग इंस्टीट्यूट के नोट्स ले सकते हो। एनसीईआरटी क्वेश्चन करो, यदि आपने एनसीईआरटी फुल्ली अच्छे तरीके से प्रिपेयर कर लिया है तो आप डायरेक्ट पास्ट ईयर क्वेश्चन करो एंड जो समझ में नहीं आता है वो नोट्स से करो, बिकॉज अब आपका आपके पास टाइम नहीं है कि अभी आपको पास्ट ईयर क्वेश्चन, यदि आप अभी तक आपने पास्ट ईयर क्वेश्चन नहीं छुआ है लेकिन अब आपको पास्ट ईयर क्वेश्चन करने हैं, बिकॉज पास्ट ईयर क्वेश्चंस में से ही एट्टी परसेंट क्वेश्चंस आते हैं आपके बोर्ड एग्जामिनेशंस में। ओके, सो अब आपको तीन बजे से लेके मैंने तीन दस मिनट का यहाँ पर मैंने आपको फ्री किया है, समझ रहे हो, यहाँ पे दस मिनट का मैंने आपको फ्री किया है, सो दैट आप क्या कर सको, पानी पी सको एंड पानी पी सको और थोड़ा यदि टॉयलेट वॉयलेट जाना चाहो तो जा सकते हो। ओके, सो तीन बजकर दस मिनट से मैंने यहाँ पे चार बजे यानी कि फिफ्टी मिनट का यहाँ पर फिफ्टी मिनट्स का मैंने यहाँ पर आपको क्या दिया है कि इंग्लिश पढ़ो, ठीक है। इंग्लिश आप किस चीज़ से पढ़ सकते हो, एनसीईआरटी के टेक्स्ट बुक ले लो और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन उठा लो। एनसीईआरटी के टेक्स्ट बुक से आप क्या करो, इन टेक्स्ट क्वेश्चन एंड आपके एक्सरसाइज वाले क्वेश्चन कर लो। यदि आप ये कर लोगे ना तो आपके क्या और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ऑटोमेटिकली हो जाएंगे। यदि उसमें से भी फिर भी कुछ क्वेश्चंस रह रहे हैं ऐसे तो उसको आप सॉल्व करो, खुद से लिखने की ट्राई करो, ठीक है। ज़्यादा से ज़्यादा खुद से लिखने की ट्राई करो इन योर ओन वर्ड्स। जितना आप अपने वर्ड्स में लिखोगे तो उतने ही एग्जामिनर आपको बेटर मार्क्स देगा, ठीक है। अब चार बजे से लेके चार बजकर दस मिनट तक, यानी कि दस मिनट मैंने आपको फिर से फ्री किया है। आप पानी तो पीते ही रहो बिकॉज आपको आपके आपके बॉडी डिहाइड्रेट ना हो जाए, सो दैट ओके. सो अब आपको मैंने यहाँ पे है कि चार बजकर दस मिनट से लेके छः बजे तक आपको फिजिक्स पढ़ने हैं। फिजिक्स किस तरीके से पढ़ने हैं, आपको नोट्स उठाने हैं एंड देन आपको न्यूमेरिकल करने हैं एनसीईआरटी से और पास्ट ईयर क्वेश्चन से। भैया एनसीईआरटी के न्यूमेरिकल जो होते हैं थोड़े बहुत टेढ़े मेढ़े होते हैं, थोड़े बहुत कंसेप्चुअल होते हैं, तो उसको ट्राई करने की कोशिश करो। यदि आप आपने अभी तक कुछ भी नहीं किया एनसीईआरटी के न्यूमेरिकल तो आप डायरेक्ट पास्ट ईयर क्वेश्चन करो फिजिक्स के एंड कंसेप्चुअल क्वेश्चंस करो, तो आपको डायरेक्ट पास्ट ईयर क्वेश्चन कर लो तो आपको एट्टी प्लस तो आ ही जाएंगे। यदि आप थोड़े से सिंसियर हो एंड आप न्यूमेरिकल्स एनसीईआरटी के कर लो, न्यूमेरिकल्स के क्वेश्चन सारे लगा दो, थ्योरी वाला हो चाहे वो न्यूमेरिकल्स हो और पास्ट ईयर क्वेश्चन भी कर लो तो आपको नाइन्टी प्लस ज़रूर आ जाएंगे। मेरे आए थे नाइन्टी मार्क्स आए थे मेरे फिजिक्स में। ओके, सो, अब आप आते हैं आपके छः बजे से छः बजे दस बजे तक। देखो मैंने कितना फ्री किया है आपको, इसमें आप इस वाले Time Table को यदि आप फॉलो करोगे तो आप बोर होगे ही नहीं, ठीक है। एंड आपको इसमें बहुत मज़ा आने वाला है इसमें आपको। लेकिन हाँ एक चीज़ है, आपको इसमें टेलीविज़न यानी टीवी भी देखने को नहीं मिल रहा है, क्योंकि यार अभी आपके पास टाइम नहीं है, बहुत कम टाइम है। एंड आपको यदि अभी भी आपने बहुत सिंसियर सिंसियर तरीके से आपने नहीं पढ़ाई किया तो यार आपका रिजल्ट बहुत ही ख़राब आने वाला है। ट्रस्ट, सच बता रहा हूँ मैं, यदि आप अभी थोड़ा सा मेहनत कर लो, थोड़ा सा हार्डवर्क कर लो, तो आपका रिजल्ट जो है बहुत ही अच्छा, बहुत शानदार आने वाला है, ठीक है। अब आपको है छः बजकर दस मिनट से आपको सात बजे तक आपको फिफ्थ सब्जेक्ट यानी कि जो आपके इंग्लिश के अलावा जो भी सब्जेक्ट हो, चाहे फिजिकल एजुकेशन हो, चाहे मतलब you know physical education है होता है किसी में, किसी में तो किसी स्कूल में हिंदी होता है, तो आप वो पढ़ाई करो, ठीक है। फिफ्टी मिनट यहाँ पे मैंने उस सब्जेक्ट्स के लिए भी दिया है, क्योंकि बिकॉज सारे सब्जेक्ट्स के मिला के ही तो आपके 95 प्लस मार्क्स स्कोर आएंगे। यदि आपके फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ में 95, 95, 95 है, इसमें 60 60 रह गया तो आपके ऑटोमेटिकली परसेंटेज डिक्रीज हो जाएगा, ठीक है। तो आपको सारे सब्जेक्ट को साथ में लेके चलना है। सात बजे से लेकर नौ बजे तक आपको केमिस्ट्री पढ़ना है, चाहे ऑर्गेनिक उठा लो चाहे इनऑर्गेनिक, ठीक है। एंड आपको क्या करना है, यदि आप ऑर्गेनिक करते हो तो आप एन सी आर टी करो पहले अच्छी तरीके से, एन सी आर टी के सारे क्वेश्चन घोल के चाट के पी जाओ, समझ रहे हो। यदि आप इसको अच्छे तरीके से कर लोगे ना तो, क्योंकि ऑर्गेनिक के डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं एन सी आर टी से, एंड आप इनऑर्गेनिक हो तो आप उसके नोट्स से पढ़ाई करो, बिकॉज इनऑर्गेनिक के क्वेश्चन बहुत कॉन्सेप्चुअल होते हैं एंड आपको उसको अच्छे से समझने की कोशिश करना चाहिए। तो अब आते हैं आपको नौ बजे से लेकर साढ़े नौ बजे तक क्या करना है, आपको डिनर करने हैं, अपने खा-, रात का खाना खाना है, उसमें टेन मिनट में आप डिनर कर सकते हो। ट्वेंटी मिनट उसके लिए भी मैंने बॉडी रेस्ट के लिए दिया है। फिर भी मैंने, यदि कुछ बच्चे मस्ती करते हैं, टीवी देखते हैं, खाना टीवी देख देख के खाना खाते हैं, मुझे भी पहले आ रहा था बट मैंने ट्वेल्थ में अपना जो केबल कनेक्शन था वो हटा लिया था। तो साढ़े नौ बजे से लेकर दस बजे तक मैंने आपको शॉर्ट स्लिप दिया है, यानी कि पावर नैप दिया है, ठीक है। इस थर्टी मिनट का यदि आप पावर नैप ले लोगे, बिकॉज आप अब आपको रात को जगना है, तो इसीलिए यहाँ पे मैंने पावर नैप दिया है। आप अलार्म सेट कर लो एंड आप पावर नैप दिया है ताकि माइंड आपका बहुत एक्टिव हो जाएगा इससे, ठीक है। तो अब इसके बाद जब माइंड बहुत एक्टिव होगा तो मैंने आपको दिया है एक बहुत ही अच्छा सब्जेक्ट मैथ्स। मैथ्स वाले बच्चे मैथ्स करेंगे, बट बायोलॉजी वाले बच्चे जो हैं वो फिजिक्स करेंगे इस समय पे, ठीक है। क्यों? क्योंकि ये दस से साढ़े बारह का समय है, यहाँ पे इस समय पे नींद आने का बहुत ही ज़्यादा चांसेस है। ओके, सो आपको यदि आप न्यूमेरिकल वाले क्वेश्चंस करोगे, कंसेप्चुअल वाले क्वेश्चंस करोगे, मैथ्स में बहुत सारे, मैथ्स में बहुत ही ट्रिकी ट्रिकी क्वेश्चंस भी होते हैं, क्योंकि एज आ, आप पीसीएम स्टूडेंट मैं समझता हूँ, एंड तो आपको कुछ क्वेश्चंस बहुत ईजी होते हैं, ऐसे मैथ्स बहुत ईजी होता है फिर भी। तो मैथ्स वाले बच्चों के लिए मैथ्स दिया है मैंने थोड़ा सा, एंड फिजिक्स बायोलॉजी वाले बच्चों के लिए फिजिक्स दिया है, ठीक है। एंड उसके बाद आपको क्या है, बारह से डेढ़ बजे तक, इसके बीच में यदि आप पानी वानी पी, पीना चाहते हो, पानी तो पीते ही रहो, बिकॉज आपको उससे नींद नहीं आएगा।
एंड बारह बजे से लेके डेढ़ बजे तक आपको क्या करना है, जो मैथ्स वाले बच्चे हैं वो क्या करेंगे, फिजिक्स पढ़ेंगे। एंड जो आपके बायोलॉजी वाले बच्चे हैं वो बायो पढ़ेंगे, ठीक है। सो दिस इज़ आपका Time Table यहीं पे ख़त्म हो जाता है। अब ये जो है मैंने कंक्लूजन लिखा है कि इसमें आपको मैंने जो लिखा है अपने थंबनेल में देखा होगा कि थर्टीन आवर्स प्लस स्टडी, तो क्या ये सच है? क्या आपने थर्टीन आवर्स प्लस स्टडी किया है? बिल्कुल किया है। आपने दो टाइम फिजिक्स पढ़ा है अप्रॉक्स लगभग चार घंटे, आपने दो टाइम्स केमिस्ट्री पढ़ा है लगभग चार घंटे, आपने दो टाइम बायोलॉजी पढ़ा है लगभग चार घंटे, आपने दो टाइम मैथ्स पढ़ा है लगभग चार घंटे। तो यहाँ पे आपके पास या तो पीसीएम होगा या तो पीसीबी होगा, समझ रहे हो। तो आपके पास पीसीएम या पीसीबी होगा तो यहाँ पे तो यहाँ से आपके हो गए बारह घंटे, ठीक, आपके यहाँ से हो गए ट्वेल्व आवर्स प्लस आपके जो यहाँ पे आ, मैंने दिए हैं इंग्लिश और फिफ्थ सब्जेक्ट के लिए फिफ्टी प्लस फिफ्टी मिनट, यानी कि एक घंटा प्लस चालीस मिनट, तो हो गए ना भैया, हो गए ना approx thirteen to fourteen hours, यानी तेरह आवर्स, थर्टीन आवर्स फोर्टी मिनट्स। तो भैया ट्वेंटी मिनट ही तो कम है फोर्टी आवर्स में, तो थर्टी आवर्स प्लस स्टडी है या नहीं है? यदि आप सिंसियरली तरीके से पढ़ाई करो, इस Time Table को फॉलो करोगे तो बोर भी नहीं होगे। बिकॉज मैंने बहुत बार मैंने बहुत फ्री किया है आपको, बीच बीच में रिलैक्स भी दिया है कि आपका सभी कुछ देखिए, ये नहीं कि आप you know गधे की तरह पढ़ते रहो पूरे दिन, नहीं। एंड इसमें आपको ये करना है, इसमें आपको भैया सिंसियरली तरीके सिंसियर तरीके से पढ़ना है, आपको व्हाट्सअप फेसबुक इस सबसे दूर रहना है, अपने अवॉइड करना है, अपने डिस्ट्रैक्टिंग थिंग्स थिंग्स को आपको अवॉइड करना है, ठीक है। तो अब यहाँ पे कंक्लूजन तो ये निकल गया कि thirteen hours to fourteen hours आप पढ़ाई कर रहे हो, तो यार आपको डायरेक्ट नाइन्टी फाइव परसेंट से अब डायरेक्टली आएंगे। ये जो होता है ऐसा नहीं होता है अप्रॉक्सीमेटली का, ठीक है। तो अप्रॉक्सीमेटली आपके नाइन्टी फाइव परसेंट या फिर उससे भी ज़्यादा आ सकते हैं, ठीक है, नाइन्टी फाइव प्लस भी आ सकते हैं, ठीक है। यदि आपके नाइन्टी फाइव प्लस मार्क्स आएंगे तो आपके जो चेहरा होगा इस तरीके से हैप्पी, एकदम खुश हो जाओगे, एकदम दमदार दमदार रिजल्ट देख के, ठीक है। तो यार आपको यदि ये आ, आपको ये चीज़ें नोट नहीं करना, मैं ये कमेंट डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दे दिया, आप वहाँ से जाके डाउनलोड कर लो, ठीक है, इस Time Table को। ये है नाइट वॉरियर्स के लिए। अभी हम चलते हैं अपने Morning Warriors के लिए। थोड़ा बहुत मतलब सब्जेक्ट तो सेम ही है, थोड़ा टाइम का मैंने अरेंज कर दिया है उस हिसाब से, ठीक है। तो all the best night warriors. And अब चलते हैं अपने किसके तरफ, अपने Morning Warriors की तरफ, ओके। तो स्टार्ट करते हैं हम अपने Morning Warriors, यानी कि जो सुबह में पढ़ाई पढ़ाई करते हैं बच्चे, उनके लिए Time Table स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो आप इसको अच्छे से देखते रहिए वीडियो एंड प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए मेरे चैनल को, ताकि इस ऐसे ही सुंदर सुंदर वीडियो, अच्छे अच्छे वीडियो आपको मिलते रहें। सो चार बज के चार साढ़े चार, चार से साढ़े चार बजे तक आपको उठना है, यानी चार ए एम में आपको सुबह उठ जाना है। एंड then आपको आधे घंटे में आपको फ्रेश होके पानी वानी पी के अपनी पढ़ाई के लिए बैठ जाना है। एंड मैंने यहाँ पे दो घंटे साढ़े चार से साढ़े छः छः बजे तक मैंने केमिस्ट्री दिया है। केमिस्ट्री दिया है आपको, केमिस्ट्री थोड़ा सा बच्चे को टफ लगते हैं बच्चे को, बट मुझे नहीं लगता था, बट कुछ बच्चों को लगते हैं।
एंड आप उससे उस नोट्स ले लो, ठीक है। नोट्स से एनसीईआरटी के क्वेश्चन और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के साथ आप इसके पढ़ाई करो। किस तरीके से कर सकते हो, यदि आपने नोट्स अच्छे से तरीके से कर लिया है तो आपने एनसीईआरटी और एनसीईआरटी के क्वेश्चंस अच्छे तरीके से करे तो आप डायरेक्टली प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करो, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस यदि करोगे ना तो, और यदि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यदि को, कोई क्वेश्चन नहीं आता है तो आप क्या करो, उसको नोट्स से सर्च करने की कोशिश करो, एनसीईआरटी के क्वेश्चन एनसीईआरटी से सर्च करने की कोशिश करो एंड then उसको अच्छे से रिवाइज करो मल्टीपल टाइम्स। ओके, सो साढ़े छः से सात बजे तक मैंने आपको फ्री किया है। आपको उस समय पे नहा के अच्छे से और फ्रेश होके नहा के फिर से फ्रेश व्रेश होके, यदि आपने फ्रेश नहीं हुए तो नहा के अच्छे से फिर आपको क्या करना है, पूजा पाठ करके सात से नौ बजे तक आपको क्या करनी है, फिजिक्स की पढ़ाई करनी है। फिजिक्स की पढ़ाई कैसे करनी है, नोट्स से नोट्स ले लो, या तो आपने यदि आपने अभी तक नोट्स नहीं बनाए हैं तो किसी इंस्टीट्यूट के नोट्स ले लो। एनसीईआरटी क्वेश्चन यदि आपने कर लिए हैं तो डायरेक्ट पास्ट ईयर क्वेश्चंस करो, पास्ट ईयर के न्यूमेरिकल करो। भैया क्या होता है, किसी किसी बच्चे को एनसीईआरटी के क्वेश्चन थोड़ा सा फिजिक्स में थोड़ा सा अजीब लगता है, अटपटा लगता है, थोड़ा सा you know tough लगता है। तो उस उस केस में आप क्या कर सकते हो, direct past year question, past year के न्यूमेरिकल क्वेश्चंस कर लो, बिकॉज अभी आपके पास टाइम नहीं है एंड क्योंकि आप इतने सारे एनसीईआरटी के क्वेश्चन करो फिर पास्ट ईयर करो। यदि आपने एनसीईआरटी के क्वेश्चन एक बार अच्छे तरीके से कर लिया है दो बार, तो आप पास्ट ईयर क्वेश्चन करो, उससे आपको क्या होगा, आपको एग्जाम वाले फील हो जाएगा किस तरीके से एग्जाम में क्वेश्चंस आते हैं उस तरीके के question and previous year question, conceptual question and theories वाले क्वेश्चन, डेफिनेशन वाले क्वेश्चन, डेरिवेशन वाले क्वेश्चन, इस ये आप क्या कर सकते हो, प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से कर सकते हो। किस किस तरीके से क्वेश्चंस आते हैं, कि क्वेश्चन की लैंग्वेज किस तरीके से, क्वेश्चन किस तरीके से फ्रेम किया होता है हमारे बोर्ड्स एग्जामिनेशन में। नौ से साढ़े नौ तक मैंने आपको ब्रेकफास्ट के लिए दिया है। यहाँ पर यहाँ पे ब्रेकफास्ट के लिए मैंने आधे घंटे नहीं दिया है। इसमें आप टेन मिनट्स में क्या कर सकते हो, ब्रेकफास्ट कर सकते हो और ट्वेंटी मिनट्स अपने बॉडी रेस्ट के लिए दिया है मैंने, ठीक है। तो आप इसमें बॉडी को रिलैक्स कर सकते हो अच्छे तरीके से। साढ़े नौ से मैंने बारह बजे तक अब आपका दिया है मैथ्स और बायोलॉजी, ठीक है। मैथ्स और बायोलॉजी दिया है मैंने आपको यहाँ पे डेढ़ घंटे। आप उस, उस इस केस में क्या कर सकते हो, एनसीईआरटी उठा के और नोट्स और प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस, ठीक है। नोट्स ले लो अपने, मैथ्स वाले बच्चे मैथ्स करने हैं, बायोलॉजी वाले बच्चे बायोलॉजी करेंगे, ओके। सो आप एनसीईआरटी के क्वेश्चन कर लो, मैथ्स वाले बच्चे यदि एनसीईआरटी कर लिए हो तो डायरेक्ट प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करना स्टार्ट कर दो। एंड uh, क्योंकि उसमें मैथ्स में कुछ नोट्स वोट्स होता नहीं है तो आपको एनसीईआरटी क्वेश्चन और कॉन्सेप्ट को अच्छे तरीके से समझना होता है एंड देन आपको डायरेक्टली प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस करने होते हैं। आई होप आपने एक दो बार तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर लिए हो, बट आपको रिविजन करने होंगे तो आप उसको मल्टीपल टाइम्स कर सकते हो। एनसीईआरटी को तो यार बिफोर uh, मैं जब गया था मैथ्स का पेपर देना तो तेरह से चौदह बार यानी कि थर्टीन टू फोर्टीन टाइम्स मैंने क्या कर लिए थे, मैथ्स कर लिए थे एनसीईआरटी, ठीक है। एंड फोर टू फाइव टाइम्स मैंने प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस कर लिए थे एंड मेरे मैथ्स में नाइन्टी फाइव प्लस मार्क्स थे, ओ सॉरी नाइन्टी फाइव मार्क्स थे, ठीक है। तो नाइन्टी फाइव मार्क्स थे, तो आप भी ला सकते हो उसी तरीके से। तो अब मैंने यहाँ पे आ, हो गया मैथ्स और बायोलॉजी वाले बच्चे, एंड then आपका आता है बारह बजे से। तो बारह से, क्योंकि आप अपनी मॉर्निंग वॉरियर्स हो, मॉर्निंग योद्धा हो, ठीक है, आपको पढ़ाई करना है, इतना ज़्यादा मेहनत करना है, स्ट्रगल करना है, तो आपको लंच तो खानी है। तो इसमें मैं आपको दस मिनट के लिए आपको दिया हूँ लंच के लिए एंड ट्वेंटी मिनट्स आपके बॉडी रिलैक्स के लिए, अभी बॉडी रेस्ट के लिए दिया है, ठीक है। एंड आप उसके बाद मैं एक बजे से लेकर तीन बजे तक, यानी कि टू आवर्स की स्टडी दिया है मैंने यहाँ पे केमिस्ट्री को। केमिस्ट्री आप या तो ऑर्गेनिक ले लो, या तो इनऑर्गेनिक ले लो, या तो फिजिकल केमिस्ट्री ले लो, ठीक है। एंड उसको भी वही सोर्सेज फॉलो करने हैं जो मैंने आपको पहले बताए थे कि ये जैसे कि नोट्स, एनसीईआरटी क्वेश्चन और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से आपको ये सब करने हैं। ओके, सो अब आता है आपकी फ्री होने का फिर से। तो यहाँ पे टेन मिनट्स मैंने आपको फिर से फ्री किया है रिलैक्स होने के लिए, और यहाँ पे पानी वानी पीने के लिए, और यहाँ पे आपको टॉयलेट वॉयलेट जाना हो तो उसके लिए। ओके, सो अब आता है तीन बजकर दस मिनट से चार चार बजे तक, मीन्स फिफ्टी मिनट्स का आपको मैंने दिया है यहाँ पर इंग्लिश के लिए। इंग्लिश आप कहाँ से पढ़ सकते हो, आप अपने टेक्स्ट बुक ले लो, एन सी ई आर टी के टेक्स्ट बुक लो, उससे पढ़ाई कर सकते हो, और प्रीवियस ईयर क्वेश्चन ले लो प्लस साथ में, ठीक है। यदि आप दो, ये दोनों चीज़ आपके साथ होंगे, पहले तो आप टेक्स्ट बुक के in text question and exercise question, ठीक है, एक्सरसाइज क्वेश्चन करो एंड then आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की तरफ मूव ऑन करना है। ओके, सो चार बजे से लेकर साढ़े पाँच बजे तक, यानी कि डेढ़ घंटे के मैंने फिजिक्स का दिया है। उसी तरीके से जो रिसोर्सेज मैंने पहले बताए हैं वैसे ही स्टडी करना है फिजिक्स को फिर से, ठीक है। आप सेम चैप्टर के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन कर सकते हो एक दिन में, आप दूसरे चैप्टर से यदि वो एक, एक दिन में मैंने दो घंटे से डेढ़ घंटे में यदि हो जाए सारे क्वेश्चन तो आप दूसरे चैप्टर भी कर सकते हो एक दिन में। साढ़े पाँच से साढ़े छः यानी कि वन आवर का स्टडी मैंने यहाँ पे दिया है इंग्लिश को छोड़कर, जो भी आपका फिफ्थ सब्जेक्ट होगा, जैसे फिजिकल एजुकेशन हो गया और आपका हिंदी हो गया, आज किसी किसी स्कूल में होता है, तो उसके लिए मैंने आपको वन आवर दिया है। भैया ये ज़रूरी इसीलिए है कि आपको अपने तीन मेन सब्जेक्ट के अलावा भी उस उन सब्जेक्ट को अब तो ध्यान देने होंगे। आपने यदि पूरे साल नहीं दिया है तो आप ध्यान देने होंगे, क्योंकि यही होता है, क्योंकि आपके यदि तीन सब्जेक्ट में अच्छे मार्क्स आ गए, तीन सब्जेक्ट में यदि आपके अच्छे मार्क्स आ गए, उस सब्जेक्ट में आपके सिक्सटी और सेवेंटीज़ में रह गए तो आपके परसेंटेज लो हो सकता है, समझ रहे हो। तो आपको उस इसके आपको पढ़ाई करना है, आपको सारे सब्जेक्ट को बैलेंस में लेके चलना है, समझ रहे हो। तो इसीलिए आपको पढ़ाई करना है पांचों सब्जेक्ट को, तो थोड़ा बहुत टाइम तो दो, और फिर जो गैप रहेगा आपके एग्जाम के सिक्स डेज से सेवन डेज में, उसमें उसमें कवर अप हो जाएगा सब कुछ। ओके, जो आपका ये थर्ड ये जो है ये दो सब्जेक्ट। ओके, सो यहाँ पे साढ़े छः से साढ़े आठ यानी कि टू आवर्स की स्टडी दिया है मैंने आपको मैथ मैथ्स और बायोलॉजी वाले बच्चे के लिए। और यहाँ पे आप साढ़े आठ बजे आप उसके बाद आप खाना वाना खा के सो सकते हो, ठीक है। आपको नौ बजे बहुत लेट तो नौ पी एम तक तो आपको सो जाने हैं, ताकि आप सुबह चार बजे उठ सको, समझ रहे हो। यहाँ पे भी आपको मैंने सिक्स से सेवन आवर्स की स्लीप दिया है एंड आप आ, ठीक है, एंड आपने थंबनेल देखा होगा कि तो इसमें ये हो गया, ठीक है। कंक्लूजन ये है कि दो टाइम आप केमिस्ट्री पढ़ रहे हो अप्रॉक्स फोर आवर्स, दो टाइम फिजिक्स पढ़ रहे हो साढ़े तीन घंटे करीब, ठीक है, इस Time Table को फॉलो करके, एंड दो टाइम्स मैथ्स पढ़ रहे हो आप करीब साढ़े तीन घंटे, दो टाइम्स बायोलॉजी पढ़ रहे हो साढ़े तीन घंटे के करीब, और इंग्लिश और फिफ्थ सब्जेक्ट को मिला के आप एक घंटे चालीस मिनट या पचास मिनट पढ़ रहे हो, ठीक है, पचास मिनट आई थिंक, पचास मिनट यहाँ पर, क्योंकि मैंने वहाँ पर एक घंटे आपको फिफ्थ सब्जेक्ट को भी दिया है एंड फिफ्टी मिनट हो गया, तो यहाँ पे वन आवर फिफ्टी मिनट पढ़ाई कर रहे हो, ठीक है। तो पूरे टोटल अप्रोक्सीमेटली थर्टीन आवर्स के करीब हो गया, क्योंकि ये चार और तीन सात तीन दस ग्यारह साढ़े ग्यारह और बारह तेरह, हाँ, तो थर्टीन आवर्स प्लस ही स्टडी जा रहा है आपका, ठीक है। एंड यही हो गया। तो यदि आप ये इतना स्टडी कर, कर लोगे, थर्टीन आवर्स प्लस स्टडी कर लोगे, तो आपके नाइन्टी फाइव एबव लाने से कोई भी नहीं रोक सकता, ठीक है, क्योंकि आपका उस तरीके से एकदम बेहतरीन रिवीजन हो जाएगा, तो कोई नहीं रोक सकता, समझ रहे हो। तो यहाँ पे आपको नाइन्टी फाइव प्लस यदि आ जाएंगे मार्क्स, आएंगे डेफिनेटली आएंगे यदि आप ये Time Table फॉलो करोगे तो, तो आपका ये जो स्माइल हो जाएगा, आपका जो फेस हो जाएगा, इस तरीके से हो जाएगा, एंड आपके पेरेंट्स बहुत प्राउड फील करेंगे आपके ऊपर। एंड आपको इस चीज़ के लिए पढ़ाई करना है कि आपको पढ़ाई के साथ साथ अपने पेरेंट्स का नाम ऊंचा करना है, प्राउड फील करवाना है उन्हें, और आपको आपके फ़ोटो भी आने चाहिए किसमें, न्यूज़पेपर में। ओके, सो मेरे, मेरा तो आया था न्यूज़पेपर दैनिक जागरण में आया था, एंड सो आप भी कर सकते हो। मैंने ninety six point two percentage score किया था इस, इसी यही Time Table, इसी तरीके का Time Table फॉलो करके। तो यार मैं कर सकता हूँ तो आप क्यों नहीं कर सकते, ठीक है। यदि आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दो मेरे चैनल को, that is Shankar Mishra educational channel, and like कर दो, एंड बेल यहाँ पर वहाँ पे एक बेल आइकॉन बना होगा इस तरीके से, उस, उसको टैप करके आप क्या कर सकते हो, ऑल नोटिफिकेशन पे उसको एक्टिव कर सकते हो, ताकि आपको सारी वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे अच्छे तरीके से, ठीक है। Thank you so much, and if I can do it ना, then you can definitely do it. ये आप ध्यान से सुन लो, ओके। सो आपको ये पीडीएफ मिल जाएगा, आपको ये लिखने की ज़रूरत नहीं है। पीडीएफ आप इसके इस आ, पूरे ये जो पीडीएफ है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। आप वहाँ पर दो टाइप के पीडीएफ होंगे, एक Night Warriors के लिए एंड एक होगा आपके Morning Warriors के लिए, ठीक है। तो आपको यदि आप Morning, Morning Warriors वाले बच्चे हैं तो आपको Morning Warriors, Morning Warriors वाला पीडीएफ डाउनलोड करना है एंड उसी के अकॉर्डिंग आपको स्टडी इस समय पे आप करना होगा, so that you can achieve the good marks. Okay, so thank you so much. इसी के साथ मैं वाइंड अप करता हूँ क्लास को, एंड होप आपको पसंद आया होगा, and thank you so much. Okay, so पसंद आया तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा और इसको शेयर कीजिए ज़्यादा से ज़्यादा। Thank you so much.